Hello everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha beauty care. दुआ करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ sonakshi sinha का ये inspired makeup look. मुझे उनका makeup लुक ही काफ़ी पसंद आया था। उन्होंने अभी कुछ दिन पहले ही ये पिक Instagram पे शेयर की थी। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। और बहुत ही कम makeup प्रोडक्ट्स के साथ मैंने ये makeup लुक क्रिएट किया है। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल बटन है इसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी न्यू वीडियो मिस ना हो अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं मैंने ये लुक कैसे किया है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले लगा रही हूँ अपने फेस पर मॉइस्चराइज़र, और ये मॉइस सॉफ्ट का मेरा फेवरेट मॉइस्चराइज़र है। तो सबसे पहले अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, खासतौर से विंटर्स में तो और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। makeup से पहले मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाइए। तो देखिए मैंने मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लिया है। नेक्स्ट मैं अपने फेस पर लगा रही हूँ प्राइमर, और ये पतंजलि की सौंदर्य एलोवेरा जेल है। आप चाहें तो कोई सा भी makeup प्रोडक्ट्स यूज़ कर सकते हैं गाइस, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। आपके पास कोई और प्राइमर है किसी ब्रांड का तो आप वो भी लगा सकते हैं। और प्राइमर गाइस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, makeup से पहले प्राइमर भी लगाना ज़रूरी होता है ताकि आपका makeup भी लॉन्ग लास्टिंग बना रहे और आपके पोर्स भी मिनिमाइज़ हो जाएँ। उसके बाद मैं लगा रही हूँ यहाँ पर पॉन्ड्स की बीबी क्रीम लगा रही हूँ। मैं इसकी हेल्प से ही आज का ये makeup लुक करने वाली हूँ। तो काफ़ी अच्छी क्रीम है, ये भी मेरी फेवरेट है। और इससे पॉन्ड्स बीबी क्रीम के लुक मैंने पहले भी अपने चैनल पे शेयर किए हुए हैं गाइस। प्लीज़ गाइस मेरी वीडियो की प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा, I am sure आपके लिए हेल्पफुल होगी। मैंने अपने चैनल पे और भी बहुत सारे skin care, hair care, D I Y, healthy tips share किए हुए हैं, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और अगर आपको गाइस मेरा चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं आगे भी आपके लिए और भी ज़्यादा helpful videos लेकर आती रहूँगी। और अगर आप कोई चैलेंजिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर करूँगी उस चैलेंज को। इसके बाद मैं लगा रही हूँ यहाँ पर हुडा ब्यूटी का प्रो कंसील है ये। और जहाँ भी मेरी आईज़ पर डार्क सर्कल्स हैं या पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है थोड़ी बहुत, वो मैं हाइड कर लूँगी इस कलर करेक्टर की हेल्प से। ये कंसीलर भी है और एक तरह से कलर करेक्टर का भी काम करता है, तो बहुत ही अच्छा कलर करेक्टर है गाइज़। और ये देखिए मैंने इस तरीके से इसे लगा लिया है। आप चाहे तो फिंगर की हेल्प से भी इसे ब्लेंड कर सकते हैं, और मैं यहाँ पर ब्रश की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ लैक्मे लूज़ पाउडर, और इसकी हेल्प से मैं अपनी बीबी क्रीम को अच्छे से सेट कर लूँगी, अच्छे से फिक्स हो जाए ताकि मेरे फेस पर ये और बिल्कुल भी पैची ना दिखे। तो इसलिए कॉम्पैक्ट पाउडर की हेल्प से भी आप इसे सेट कर सकते हैं या फिर लूज़ पाउडर की हेल्प से भी सेट कर सकते हैं। और मैंने अपने कंसीलर को भी इसकी हेल्प से सेट कर लिया है।
नेक्स्ट मैं इस स्पूली की हेल्प से अपनी आईब्रोज़ को सेट कर लूँगी और उसके बाद मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी इस आईब्रो पेंसिल की हेल्प से। तो ये देखिए, मैंने अपनी आईब्रोज़ को भी फिल कर लिया है। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कंसीलर। इसी फाउंडेशन फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं लगा लूँगी। और मैं यहाँ पर इस कंसीलर को गाइस कॉम्पैक्ट पाउडर या लूज़ पाउडर की हेल्प से सेट नहीं करूँगी, मैं इसे अच्छे से ड्राई होने दूँगी, then मैं आई शेडो अप्लाई करूँगी। ये भी एक बहुत अच्छी टेक्निक है, आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं। अगर आपने कॉम्पैक्ट पाउडर नहीं लगाना है तो आप अच्छे से फिक्स हो जाने दीजिए अपनी आईज़ पर, उसके बाद आप आई शेडो को अप्लाई कीजिए। और सोनाक्षी ने यहाँ पर black smoky eye look create किया है, आप देख सकते हैं पिक में बहुत ही खूबसूरत लग रही है उनकी आईज़। अब मैं जैकलिन हिल पैलेट से ये डार्क ब्राउन कलर का शेड लूँगी और इसे क्रीज लाइन पर प्लेस करते हुए अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी। और मैं इसे तब तक ब्लेंड करूँगी गाइस जब तक कि मुझे मेरा डिज़ायर कलर नहीं मिल जाता। इस तरीके से आप इसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। और सोनाक्षी ने भी यहाँ पर पहले डार्क ब्राउन कलर का शेड लिया है, उसके बाद उन्होंने ब्लैक कलर का आई शेडो अप्लाई किया है। आपने सिर्फ क्रीज लाइन पर ही लगाना है और पूरी आईलिड पर मैंने नहीं लगाया, आप देख सकते हैं। अब मैं ये जैकलिन हिल पैलेट से ही लाइट ब्राउन कलर का शेड लूँगी और अपनी क्रीज लाइन पर प्लेस करते हुए इसे लगा लूँगी। ध्यान रहे उसी शेड के ऊपर आपने लगाना है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ गाइज़, ये है ए डी एस का ब्लैक कलर का काजल है और ये बीस रुपये में मुझे मिल गया था काजल। इसी की हेल्प से मैं ये स्मोकी आई लुक क्रिएट करने वाली हूँ आज। अपर लैश लाइन पर आपने लगा लेना है, इसे लाइनर की तरह लगा लीजिए, रफली लगाना है आपने इसे इस तरीके से। उसके बाद मैं इसे ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो ये देखिए, ये एक फ्लफ़ी ब्रश लेके मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। अब मैं यही डार्क ब्राउन कलर का शेड लूँगी और एक बार और अपनी क्रीज लाइन पर इसे प्लेस कर लूँगी इस तरीके से। और इसी काजल को मैं लगा लूँगी अब काजल की तरह। अब नेक्स्ट लगा रही हूँ मैक का मस्कारा लगा लिया है मैंने अपने आई लैशेज़ पर।
अब मैं ये डार्क ब्राउन कलर का शेड लूँगी और अपनी लोअर लैश लाइन पर इस तरीके से लगा लूँगी। अब मैं अपने फेस को कॉन्टोर कर लूँगी यहाँ पर, और इस तरीके से मैं इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी वहीं पर टैप टैप करते हुए। मैं जैकलिन हिल पैलेट से वही ब्राउन कलर का शेड लेकर ब्राउजिंग कर रही हूँ अपने फेस की इस तरीके से, जो कि मैंने अपनी क्रीज लाइन पर लगाया था। अब मैं लगा लूँगी स्विस ब्यूटी के ब्लश पैलेट से ब्लश लगा लूँगी और मैं यहाँ पर ऑरेंज से कलर का ब्लश लगा रही हूँ, ये ऑरेंज से कलर का ब्लश है। और अब मैं इसी स्विस ब्यूटी पैलेट से हाइलाइटर भी लगा लूँगी। आप देख सकते हैं कितना पिगमेंटेड है ये। इसका रिव्यू भी गाइस मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, तो आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। और अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पर मैक की लिपस्टिक। ये बिल्कुल न्यूड सा ऑरेंज शेड है और सोनाक्षी ने भी कुछ इसी तरह का लिप शेड लगाया हुआ है, तो मैं यहाँ पर यही सेम शेड लगा रही हूँ। और इस तरीके से मैं अब अपनी आईब्रोज़ पर यहाँ पर बिंदी लगा लूँगी। ये वाइट कलर की बिंदी है, नग जो बिंदियाँ होती है नग वाली, तो इस टाइप से मैंने लगा लिया है। गाइस ये है मेरा फाइनल लुक। आशा करती हूँ आपको मेरा ये makeup लुक पसंद आया होगा, और पसंद आए तो प्लीज़ गाइस मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा ये makeup लुक कैसा लगा। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Facebook और Instagram पे, और आपकी कोई भी सजेशंस हैं या कोई रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ गाइस मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उसे ज़रूर पूरा करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.